Hello friends, welcome to Unacademy. This is me Dr. Sidharth Arora. Friends, हम आ चुके हैं session number 18 of this summary course of Laxmikant for polity पे। नाउ तुम नोटिस कर रहे होंगे कि मैं कितने एक एक पैटर्न के साथ तुम्हें पढ़ा रहा हूं। जहां पर मुझे एम्फेसिस देना है मैं वहां एम्फेसिस दे रहा हूं, जहां मुझे फास्ट जाना है मैं वहां फास्ट जाऊंगा, जहां मुझे एक पूरा टॉपिक एक साथ खत्म करना है, जैसे लास्ट टाइम हमने एक ही सेशन में बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन खत्म कर दिया था, वहां मैं खत्म कर दूंगा। जब मुझे जरूरत होगी तब मुझे ऐसा लगेगा कि यहां पर एक एमसीक्यू बेस्ड रिवीजन की जरूरत है, मैं वो भी खत्म करूंगा। मुझे बहुत सारे एस्पिरेंट्स का मैसेज आता है, बहुत सारे व्यूअर्स का मैसेज आता है कि सर हमको है ना फास्ट कर दो। बेटा कहीं नहीं पहुंचोगे। इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए तुम्हें सिलेबस पूरा करने से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो तुम पढ़ो वो तुम्हें आना चाहिए। तो उस उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं। जिस तरह से ज्यादातर एस्पिरेंट्स पढ़ने की कोशिश करते हैं, ऐसा जल्दी खत्म कर दो, that I don't think is a good place to be. That is going to be counter productive and you are not going to go anywhere in this exam. So make sure that you start studying in a figure, in a style which will take you, at least give you a realistic chance of cracking this exam. So let's try and do this, right? आज हम लोग सेशन नंबर 18 करें। मैं चाहता हूं कि आप लोग सब लोग मेरे टेलीग्राम चैनल का पार्ट बन जाओ, राइट? बहुत सारे पीडीएफ्स, इनफैक्ट जो हमारी एग्जिस्टिंग क्लासेस के भी पीडीएफ्स है वो भी मैं फ्री सर्कुलेट कर रहा हूं। आप लोगों को जो पीडीएफ चाहिए वो सारे के सारे आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, राइट? सो ग्रेट अपॉर्चुनिटी। हम लोग लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं, ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे ये सेशंस आपके पास आते रहेंगे। We are going to go slow but we are going to go steady, right? And that's the entire idea. Her Tuesday Thursday Saturday ये वीडियोस आएंगे, बीच में जो टाइम आएगा उसमें आप रिवाइज करो, अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करो। आज का जो हमारा सेशन है वो सेशन नंबर 18 है, बट इससे पहले एक बहुत मेजर अनाउंसमेंट। अगर आप वन टू वन पढ़ना चाहते हो, जिसका कि एक अलग ही आनंद है, ज्यादातर जब जब यूट्यूब पे पढ़ाया जाता है तो it is a one way street. मैंने यहां से बोला, तुमको कुछ समझ में आया, नहीं समझ में आया, I really don't know. So कितने बात ऐसे हो गई कि there might be many issues left, but you just can't reach out to me. Now what do I do? मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। लेकिन जब आप प्लस क्लासेस में होते हो तो there you can have an immediate feedback and I can resolve your doubts there and then. If you want to do that, इस कोड को स्कैन करो, जहां पहुंचोगे वहां पर SIDLIVE कोड यूज करो, This is me doctor Sidharth Arora. ऐसे आपको मेरा प्रोफाइल दिखाई देगा with more than 34 crore plus watch minutes. वहां पर अब एक बड़ा मैसिव ऑफर आया है जिसको नाम दिया गया है अभ्यर्थी से अधिकारी तक, यानी कि आपके पास 24,999 में आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी पूरी प्रिपरेशन कंप्लीट कर दो। तो this is a great opportunity. आपने सिर्फ कोड यूज करना है SIDLIVE, S I D L I V E, and I think you are good to go. तो अगर आप ये मौके का फायदा उठाना चाहते हो इसको कर लेना। प्लीज रिमेंबर ये सितंबर ट्वेल्थ तक ही है, 12 सितंबर तक है, तो ये टाइम निकल जाएगा, काम खत्म हो जाएगा। Let's not get into this part. Also एक और इंपॉर्टेंट बात, हर शाम को साढ़े छह बजे मेरी स्पेशल क्लासेस में अटेंड करना, और उसका लिंक यहां पर मैं शेयर कर रहा हूं। इन स्पेशल क्लासेस में मैं हर टॉपिक को जो हमने पढ़ाया हुआ है उसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्म में आपके साथ रिवाइज करता चले जाऊंगा। तो ये एक अच्छा, बड़ा अच्छा मौका है। आज हम लोग करेंगे एपिसोड नंबर 18 और ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। नाउ एक ही टॉपिक करेंगे, लेकिन ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस भी बनाए जा सकते हैं। इनफैक्ट आ चुके हैं तो और भी आएंगे। तो टॉपिक जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो हमने कुछ हद तक पहले भी पढ़ा हुआ था, लेकिन ये जो टॉपिक है ये हम लोग कर चुके हैं। So let's get down to the आज का topic, and that topic is abolition of untouchability. Now सबसे पहले तुम्हें इस बारे में, चाहे आप हिस्ट्री के स्टूडेंट्स रहे हो, चाहे आपने सोशियोलॉजी पढ़ा हो, चाहे आपको कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री पता हो, चाहे आपको पॉलिटी गवर्नेंस पता हो, इंडिया की सोसाइटी में एक बहुत ही एक शर्मनाक प्रथा मानी जाती थी और जो प्रैक्टिस की जा रही थी वो थी Untouchability. इनफैक्ट हमारे the great two leaders Baba Saheb doctor B R Ambedkar and Mahatma Gandhi, दोनों ने अपना जीवन इसी में व्यतीत कर दिया कि वो किसी तरह से इस Untouchability के अभिशाप से इस समाज को मुक्त कर पाए। और इनफैक्ट बाबा साहेब ने जब अपनी बुक लिखी annihilation of caste, in fact Baba Saheb तो खुद ही इस Untouchability के विक्टिम रहे थे। और उसी तरह से महात्मा गांधी ने भी अनटचेबल्स को वर्ड यूज किया था, हरिजन, जो टर्म एक्चुअली संत नरसिंह मेहता ने यूज किया था, लेकिन फिर बाद में पॉपुलराइज हुआ। प्लान ये था, आइडिया ये था, द विजन ये था कि किसी तरह से यह Untouchability हमारे देश से, हमारे समाज से चली जाए। नाउ जब समाज में ऐसा कोई अभिशाप होता है तो हमारे पर एक और डिपेंडेंसी होती है, रादर एक अपॉर्चुनिटी होती है कि आप लॉ या constitution के अनुसार भी उस अभिशाप, उस बुरी प्रथा, उस डिस्क्रिमिनेशन को खत्म कर दो। सबसे पहले याद रखना article 17 जो है वो एक ग्रुप ऑफ फंडामेंटल राइट्स में, एक ग्रुप ऑफ मौलिक अधिकारों में जो बीच में है 14, 15, 16, 17 एंड 18। अगर तुम्हें याद है जब मैंने तुम्हें फंडामेंटल राइट्स पढ़ाए थे, तो when I taught you fundamental rights at that stage हम लोगों ने यह बात नोटिस किया था कि article 14, 15, 16, 17 एंड 18 ये राइट्स टू इक्वालिटी, समानता के अधिकार से रिलेटेड है। तो पूरा फंडामेंटल राइट्स को ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। Rights of equality 14, 15, 16, 17 and 18, 19, 20, 21, 22 को हमने राइट्स ऑफ प्रोटेक्शन या राइट्स ऑफ फ्रीडम का नाम दिया हुआ है। 23 और 24 को राइट्स अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, 25, 26, 27 और 28 को rights of religious freedom, 29 and 30 को cultural and educational rights, 31 compulsory acquisition of property, 32 right to constitutional remedies. So हम लोगों ने ये सब कुछ किया हुआ है। Now the point here is कि 14, 15, 16, 17, 18 इक्वालिटी की बात है। अब इससे ज्यादा इनइक्वालिटी क्या होगी कि अगर आप किसी और ह्यूमन बीइंग को अनटचेबल बोलो, आई थिंक इससे बड़ा अभिशाप हो नहीं सकता। And that is the reason as I told you the the biggest biggest talk, the biggest political, biggest social leaders ने इसके बारे में ही बात की कि किसी तरह से Untouchability हटे। तो महात्मा गांधी बोलते थे my fight against untouchability is a fight against the impure in humanity. Baba Saheb ने पूरी बुक लिखी थी अनाइलेशन ऑफ कास्ट, उनका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट ये था कि ये डिस्क्रिमिनेशन बंद की जाए। तो द पॉइंट यहां पर ये है, अब ये तो हो गया विचार, लेकिन क्या इसको हमें constitution में डालना पड़ेगा? बिल्कुल सही बात है। सो एक फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार डाल दिया गया कि Untouchability, तुम बोर्ड पे देख सकते हो, Untouchability इज अबॉलिश्ड, यानी कि पूरी तरह से इसको मना कर दिया गया है और इसका प्रैक्टिस किसी भी फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में, द वर्ड यहां पे बड़ा इंपॉर्टेंट है, द वर्ड जो यूज किया गया है वो है any form, this is very important, any form is forbidden. आप इसके बारे में ना इसमें स्टेट डिस्क्रिमिनेट कर सकता है, ना इंडिविजुअल डिस्क्रिमिनेट कर सकता है, ना जॉब देते टाइम कर सकते हो, ना कोई जोक बना सकते हो, ना कोई रिलीजियस प्लेस में एंट्री से मना कर सकते हो, आप कुछ भी नहीं कर सकते in so far as untouchability is concern. यानी कि देखा जाए तो article 17 शायद एक ऐसा पहला फंडामेंटल राइट है जिसमें कोई एक्सेप्शन ही नहीं है कि जी आप किसी भी तरीके से इसको प्रैक्टिस नहीं कर सकते, और अगर तुमने किया, चाहे वो किसी भी फॉर्म में किया, then you will have और you would have alleged to have committed an offence जिसके अंतर्गत तुमको पनिशमेंट हो जाए। So protection of civil rights act of 1955 pass किया गया। Protection of civil rights act, और ये क्वेश्चन आता है तुमको कि ये केवल constitution में लिखा हुआ नहीं है, ये कौन, सिर्फ constitution में लिखा हुआ नहीं है, इसके पीछे एक नॉर्मल पार्लियामेंट्री लॉ भी है। So protection of civil rights act of 1955 में अगर किसी इंडिविजुअल ने, ना ध्यान से सुनना, अगर स्टेट ने, अगर स्टेट ने Untouchability के बेसिस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन किया तो तुम कहां जाओगे? तो सर हम ना सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम हाई कोर्ट जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जाकर हम बोलेंगे कि हमारे फंडामेंटल राइट्स की वायोलेशन हो रहा है। वहां पर आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 का इस्तेमाल करेंगे respectively Supreme Court and High Court, और एक रिट ऑर्डर पास किया जाएगा अगेंस्ट द स्टेट। ये तो हो गया अगर स्टेट ने प्रैक्टिस किया, but let me assume for the time being कि ऐसा भी तो हो सकता है कि स्टेट ने नहीं प्रैक्टिस किया, किसी इंडिविजुअल ने, किसी पर्सन ने इसको प्रैक्टिस किया, तो थोड़ी ना तुम सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जाके रिट ऑर्डर लाओगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और का या हाई कोर्ट का रिट तो स्टेट के अगेंस्ट एप्लीकेबल होता है। तो फिर किसको लगाओगे, कैसे उनको रोकोगे? तो उनको रोकने के लिए आपके पास एक नॉर्मल कानून होना चाहिए, एक नॉर्मल लॉ होना चाहिए। तो आप पुलिस स्टेशन जाओगे, पुलिस स्टेशन में पुलिस के पास कोई लॉ होना चाहिए, कोई कानून होना चाहिए जिसका वो इस्तेमाल कर सके। सो वो जो लॉ है, वो जो कानून है, उसको बोलते हैं, उसका एग्जाम्पल है protection of civil rights act of 1955। अगर तुम protection of civil rights act of 1955 पढ़ोगे, वैसे तो ऊपर ऊपर से ही पढ़ना है, ज्यादा डिटेल में तो जाना नहीं, लेकिन even if you get the prima facie the first glance of it ना, तो तुम्हें ये तो दिखेगा कि वो पनिशेबल ऑफेंस बना रहा है। अगर Untouchability करेगा, कोई प्रैक्टिस करेगा तो वो पनिशेबल है। लेकिन अगर तुम उसको ध्यान से देखोगे ना, यू रियलाइज कि वो काफी माइल्ड है, मतलब वो इतना स्ट्रिंजेंट नहीं है, उसमें बहुत सारे लूप होल्स भी है और उसमें डिले होने के चांसेस भी है। तो इसको, इसको सोचा गया कि यार जब आपने लॉ बना दिया लेकिन उस लॉ से अगर मकसद ही नहीं पूरा हो रहा तो फिर हम क्या करें? तो उस लॉ से को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए 1989 में वो जो पुराना protection of civil rights act of 1955 था उसको अबॉलिश कर दिया गया। अबॉलिश नहीं, रिपील बोलते हैं उसको, रिपील मतलब उसको रिमूव कर दिया गया, उसको बोला तुम हट जाओ, एक नया लॉ बनाया जाएगा और उस लॉ का नाम शायद तुम्हें यहां पे दिख नहीं रहा, मैं यहां पे लिख देता हूं, उसका नाम है SC scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act of 1989। तो ये आज जो लॉ एप्लीकेबल है वो ये वाला है।
तो protection of civil rights act of 1955 भी वही था, वो भी पनिशेबल ही ऑफेंस करता था। Okay, in case of you know anyone practising untouchability, ये भी वही करता है। लेकिन S C S T prevention of atrocities act of 1989 ने इसी लॉ को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया, और ज्यादा स्ट्रिंजेंट कर दिया, जो लूप होल्स थे उनको हटा दिया गया। सो, आज अगर तुम्हें क्वेश्चन आएगा कि which is the law which makes it punishable offence to practice untouchability in any form whatsoever, तो answer is S C S T prevention, because ये वाला लॉ अब रिपील हो चुका है, ये जा चुका है। इस नए वाले लॉ में स्पेशल कोर्ट्स है, इस नए वाले लॉ में फास्टर जस्टिस सिस्टम है, इस नए वाले लॉ में स्ट्रॉन्गर पनिशमेंट है, बेल के चांसेस कम है, and so on and so forth. So we have seen better. तो सुभाष काशीनाथ महाजन वाला केस है ये, जिसमें इसको चैलेंज भी किया गया था कि ये इतना स्ट्रॉन्ग लॉ है लेकिन ये जरूरी है। So the point here is कि this is what is happening. Now there are certain keywords जो आपको समझना पड़ेगा। देखो, जब हम Untouchability बोलते हैं तो Untouchability को ऐसे नहीं वर्ड यूज किया गया, Untouchability को ऐसे समझा जाता है, इट इज इन्वर्टेड कॉमर्स, यानी कि Untouchability एक ब्रॉड वाइड वर्ड है, इसको कोई नैरो इंटरप्रिटेशन नहीं दिया जा सकता। अब मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूं, लेट्स टेक एन एग्जांपल कि जब कोविड चल रहा था, जब कोविड का पैंडेमिक चल रहा था, उस टाइम पे भी बोला जाता था कि यार जिसको कोविड का इंफेक्शन हो गया या जो खांसी कर रहा है और हमें मालूम है कि वो इंफेक्टेड है, तो हम उसको दूर कर देते थे या दूर हो जा, राइट। क्या इसको हम Untouchability बोल सकते हैं? नो, इसको हम Untouchability नहीं बोल सकते, बिकॉज ये इंडिविजुअल बॉयकॉट नहीं है, को इंक्लूड नहीं करता, वो तो अलाउड है। अलाउड क्या नहीं है कि by birth on the basis of some social discrimination, एक क्लास को आपने अनटचेबल बोला, उसको बोला जाता है Untouchability. तो कोई डेफिशिएंसी अगर आपकी इंडिविजुअल, बहुत सारे अगर तुम्हें मालूम है मेडिकली भी बोला जाता है, अगर कोई बीमारी है तो उसको दूर करना, उसको Untouchability नहीं बोलते। ओके, Untouchability जिसको constitution मेंशन कर रहा है, it is more on social disabilities primarily based on birth. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट उपेंद्र बख्शी का एक बहुत अच्छा आर्टिकल था, okay, that is jurisprudence of inverted commas, तो उसमें इसको बड़ा क्लासिफाई किया गया है, permanent and temporary states of untouchability. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इतना इजी नहीं होता। तो जब आपको Untouchability वर्ड यूज होता है, देखो मैं तुमको छोटी सी क्लास में भी काफी एडवांस लेवल पढ़ा रहा हूं, कोशिश ये है कि तुम्हें जो टॉपिक आए वो पूरी तरह से आए। सो द पॉइंट यहां पर यह है कि Untouchability, ओके, आप टेम्पररी Untouchability और परमानेंट Untouchability को डिफरेंशिएट करते।
मेडिकल ग्राउंड्स पे बहुत टाइम पर you know untouchability, in fact बहुत सारे और भी तरीके से टेम्पररी Untouchability बोला जा सकता है, लेकिन permanent untouchability based on birth जो सोशल डिसेबिलिटी कॉज करता है उसको इन्वर्टेड कॉमास में अगर हम डालेंगे तो उसको हम लोग Untouchability बोलते हैं। इन अदर वर्ड्स इसकी कोई एक नैरो डेफिनेशन भी नहीं है। So many many of these things हमको कोर्ट्स की जजमेंट के बेसिस पे समझ में आता है कि ओह कोर्ट ने समझ लिया कि यार इसको Untouchability जैसा बिहेवियर किया जा रहा है। So there could be a plethora of examples on this part, but in all these forms article 17 will come into the picture. And remember article 17 एक ऐसा आर्टिकल है जो स्टेट पर भी लागू होता है और एक इंडिविजुअल एक्शन पर भी लागू होता है। और last but not the least article 17 एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। तुम्हें लग रहा होगा कि ये छोटा सा टॉपिक है, मैं तुम्हें बताता हूं कि ये इस पे Prelims पे क्वेश्चन आए हुए हैं, इसमें मेंस पे क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने सोशियोलॉजी लिया होगा एज योर ऑप्शनल, उसमें क्वेश्चन आता है। कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री का ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, एंड पॉलिटी का तो ऑब्वियसली आपको ये समझ में आ ही जाता है। सो, आपको छोटे छोटे टॉपिक्स इम्बाइब करने होते हैं, मेमोराइज करके कोई फायदा नहीं होता, जल्दी खत्म करने का पॉइंट नहीं। आज इसके बारे में विचार करो, डू 5-6 क्वेश्चन जो तुमको अपने कहीं ना कहीं क्वेश्चन बैंक से मिलेंगे, and then we'll get to article 18 next time. And उसके साथ साथ हम लोग फंडामेंटल राइट्स ऑफ फ्रीडम पे एंटर करेंगे। सो, धीरे धीरे तुम्हारा बेस स्ट्रांग होता जाएगा। Once your base is strong, तुम्हें पॉलिटी के बेसिक एग्जाम्पल्स क्लियर हो जाएंगे, you will become ballistic. So I think that is the way you should study. In the words of Unacademy, let's crack it. Until next time, God bless, thank you and Jai Hind.